अरे तू क्या है, तू तो परिणीति चोपड़ा की कॉपी है, कॉपी। जी हाँ दोस्तों, Mannara चोपड़ा जिस बात से चिढ़ती है उस बात को फाइनली अभिषेक ने उसके मुंह पे बोल डाला। नमस्कार, आप देख रहे हैं चैनल Telly Khazana. चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरा दूसरा नया चैनल राहुल वॉच कॉमेडी को भी देखना ना भूलें। कमेंट सेक्शन में लिंक मैंने पेस्ट कर दिया है, एक बार सब्सक्राइब जरूर करें। Mannara चोपड़ा को जिस बात से हर्ट होता है, जिस बात से उसकी किलसती है या फिर उसकी जलती है, वो है कहीं ना कहीं उसका कंपैरिजन विद हर सिस्टर्स, यानी कि परिणीति चोपड़ा, प्रियंका चोपड़ा। और ये बात Mannara ने चीख चीख कर बोली। और जैसे कि हम सबको पता है कि बिग बॉस का घर है तो कुछ ना कुछ मुद्दे तो निकलने चाहिए ही चाहिए। और इसी के चलते यहां पर यह बड़ा मुद्दा आ गया जहां पे अभिषेक वर्सेस Mannara हो गए। दरअसल ये मुद्दा मैं पूरा क्या हुआ है वो आपको बताता हूं। दरअसल ये मुद्दा हुआ है क्लीनिनेस को लेकर कि Mannara बहुत ज्यादा अनटाइडी रहती है, बहुत ज्यादा गंदे तरीके से रहती है। जो जहां चीजें पड़ी हैं वो पड़ी हैं, जो जहां चीजें वो छोड़ती है छोड़ती है, चारों तरफ बाल गिराते हुए चलती है अपने, ये वो फलान ढिमकाना, बहुत सारे एलिगेशंस लगे हैं। जी हाँ दोस्तों, और ये बिग बॉस के हर सीजन में होता है, कोई ना कोई ऐसा अनटाइडी कंटेंडर आता ही आता है, राइट, अकॉर्डिंग टू अभिषेक। अब यहां पर क्या हुआ, ये तब स्टार्ट होता है जब रिंकू जी देखती हैं कि बाथरूम में, सॉरी नॉट बाथरूम, किचन में जो बीन बैग है, गार्बेज बैग है, वो पूरा इतना भरा हुआ है, वो ओवर स्टफ है, उससे चीजें गिर रही हैं। और यहां पर आ, ये बात वो बोलती है श्रीकांत यानी अरुण श्रीकांत और अभिषेक को, जो कि प्रॉपरली अपने अंडे के छिलके नहीं डाल रहे हैं। जिग्ना को लिटरली जो है डस्टबिन को वॉश करना पड़ता है। लास्ट ईयर जैसे अर्चना गौतम और प्रियंका करती थी, यहाँ पे जिग्ना कर रही है। अब अभिषेक अपने डिफेंस में इस बात के लिए Mannara चोपड़ा को एक्यूज करता है और बोलता है कि भाई सबसे ज्यादा अनटाइडी तो और कोई नहीं बल्कि वो है जिसका नाम Mannara है, वो अपने पार्ट को अच्छे से नहीं करती है, वो पोछा ढंग से नहीं लगाती है। अब ये लड़ाई इतनी ज्यादा पर्सनल हो जाती है कि अभिषेक गुस्से गुस्से में Mannara को बोल देता है कि तू तो डुप्लीकेट परिणीति चोपड़ा है, परिणीति की कॉपी है, जिस पर हो जाता है हंगामा। और दोस्तों यहां पर वो यही कहती है Mannara कि भाई मेरी फैमिली को लेकर कुछ मत बोलना वरना जिंदा चबा जाऊंगी तेरे को। तो दोस्तों Mannara और अभिषेक में एक बहुत भयंकर वाला झगड़ा हुआ है, बहुत बड़ा कलेश हुआ है और ये कलेश की वजह है बिग बॉस की सफाई। अब बेटर है, मैं चाहता हूं जैसे सलमान साहब ने बिग बॉस 13 में आके सफाई बताई थी कि ये है वो है, वैसे ही मैं चाहता हूं कि इस सीजन में भी सलमान साहब पॉइंट आउट करें। लेकिन जैसे कि हम सबको पता है कि बिग बॉस का घर है, बिग बॉस बायस्ड है, तो भाई चलो एक काम करो, Mannara चोपड़ा को बचा लो, मतलब कि Mannara चोपड़ा को उनकी बातों का रियलाइजेशन मत करो। आपका रिएक्शन मुझे जरूर बताइएगा। चलता हूं, अपना ख्याल रखें। Bye bye.